हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel Monu tutorial academy में आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब सब्सक्राइबर ने मुझे ये सजेस्ट, ये comment box में लिखकर बताया कि उन्हें BMR पढ़ना है, basal metabolic rate. सो आज की हमारी video में है BMR, basal metabolic rate. Friends, आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि basal metabolic rate actually होता क्या है, इसका इंट्रोडक्शन क्या है, इसका definition क्या है, मैं इसका जो measurement of BMR है वो क्या है, नॉर्मल वैल्यूज़ क्या होती हैं BMR की, एंड फैक्टर्स क्या क्या, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं BMR को, basal metabolic rate को, इसके सिग्निफिकेंस क्या है, और प्लस में रेफरेंस भी बताऊंगी मैं आपको, इसके लिए आप कौन कौन से रेफरेंस से पढ़ सकते हैं, किस किस बुक से। जो हमारा basal metabolic rate है, बेसिकली जो हमारा मेटाबॉलिक सिस्टम है उस पर डिपेंड है, प्लस में जो हमारे फूड के सोर्सेज हैं, क्या हम ले रहे हैं, न्यूट्रिएंट्स क्या ले रहे हैं, हमारी बॉडी के जो न्यूट्रिएंट्स हैं उस पर डिपेंड करता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको video अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि न्यू video के अपडेशन आपको मिलती रहे। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आपको कोई और चैप्टर पढ़ना हो तो आप comment box में लिखकर हमें बता सकते हैं, उस चैप्टर्स पे वीडियोस बन जाएंगी। सो फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं basal metabolic rate. So first हम इसका पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन। सो फ्रेंड्स, इसका इंट्रोडक्शन क्या है? इंट्रोडक्शन है इसका, food is the fuel source of the body. Okay, जो हमारा फूड है, जब हम फूड इनटेक करते हैं तो ये क्या है, हमारी बॉडी का एक सोर्स है जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। The ingested food undergoes metabolic to the liberate energy require for the vital activity of the body. जो हमारी बॉडी के अंदर जो वाइटल एक्टिविटीज़ प्रोसेस हो रही हैं, हमारे टिश्यूज़, हमारे सेल्स वर्क कर रहे हैं, हमारा ऑर्गन सिस्टम काम कर रहा है, किसकी वजह से? एनर्जी की वजह से। जब हम खाना खाते हैं, जब हम फूड इनटेक करते हैं, तो हमारी बॉडी का जो सिस्टम है वो अपना काम उससे एनर्जी लेता है, उससे उससे क्या करता है, वर्क करता है। बाई चांस अगर हमने खाना नहीं खाया है तो हमारी बॉडी क्या करेगी, सही ढंग से काम नहीं कर पाएगी। फ्रेंड्स, आपको पता है जब आप फास्टिंग में होते हैं तो आपका जो स्टोर किया हुआ है एनर्जी है, जो फूड है जो स्टोर किया हुआ है, वो बाद में यूटिलाइज होता है आपके फास्टिंग में, ठीक है। So man consumes energy to meet the fuel demands of the two ongoing process in the body. Okay, जो मैन है वो कंज्यूम करेगा एनर्जी को और वो फ्यूल की तरह काम करता है।
जैसे गाड़ी जब चलती है तो उसे पेट्रोल की ज़रूरत होती है, सीएनजी की ज़रूरत होती है चलने के लिए, वैसे ही हमारी बॉडी को फूड की ज़रूरत होती है। सो, जो हमारा फ्यूल है वो बेसिक क्या है, basically BMR, basal metabolic rate है और फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं। सो, ये ऑनगोइंग प्रोसेस है जिसके लिए डिमांड होती है फ्यूल की। Basal metabolic rate के लिए हमें फ्यूल की ज़रूरत है, फूड के खाने की ज़रूरत है। फिजिकल एक्टिविटीज़ के लिए भी अगर आप कोई फिजिकल वर्क कर रहे हैं तो आपकी एनर्जी क्या होगी, उसमें लूज होगी, जिससे आपको और एनर्जी चाहिए होगी उस काम को करने के लिए। तो इससे क्या होगा, आपको खाना खाना बहुत ज़रूरी है। definition of BMR, अब हम पढ़ रहे हैं friends BMR, base basal metabolic rate. Basal metabolic rate का definition क्या है? Minimum amount of energy required by the body to maintain life at complete physical and mental rest it post absorptive state. Okay, जो हमारा एनर्जी का जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है बॉडी का, वो क्या करता है, मेंटेन करता है हमारी लाइफ को physical and mental rest rest से in post resorptive state. Okay friends, हमने खाना खाया, हमारी बॉडी ने उसको एनर्जी के, हम तो फूड इनटेक कर रहे हैं, बट हमारी जो सेल्स हैं, हमारी टिश्यूज़ हैं, हमारी बॉडी में जितने भी ऑर्गन्स हैं, वो क्या कर रही है, उससे एनर्जी ले रही है। और उससे एनर्जी जब वो ले रही है तो हमारा बॉडी वर्क कर रहा है। ठीक है, ये जो स्टेट है जिसमें क्या होगा, एनर्जी की मिनिमम रिक्वायरमेंट होगी हमारी लाइफ को, हमारी बॉडी को मेंटेन रखने के लिए। ठीक है friends, that is called BMR. Several functions within the body occurs at basal condition. Okay, जो बेसल कंडीशन है, बेसिकली जो BMR है उसका जो बेसल कंडीशन है, हमारी बॉडी के अंदर काफ़ी सारे फंक्शंस परफॉर्म करती है। सो फ्रेंड्स, अब हम इन फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे कि जो हमारी बॉडी में जो बेसल है वो क्या-क्या फंक्शन परफॉर्म करती है। Work of heart and other organs. अच्छा, working of heart and other organs, ये क्या करती है, हार्ट पे और अदर ऑर्गन्स पे भी वर्क करती है। ठीक है, conduction of nerves impulse, conduction of nerves impulse होता है जो हमारे नर्व सेल्स हैं, ये उस पर भी काम करती है। रीएब्जॉर्प्शन बाय रीनल ट्यूबल्स, जो रीएब्जॉर्प्शन है रीनल ट्यूबल्स का, रीनल ट्यूबल्स किसमें होता है, किडनी होती है, जिस यहाँ पर किडनी हमारी है उसमें हमारे रीनल ट्यूबल्स होते हैं, जो यहाँ पे क्या करती है, रीएब्जॉर्प्शन का काम करती है। ठीक है friends, ion transport across membranes, ये आयन ट्रांसपोर्ट अक्रॉस मेम्ब्रेन्स पे भी वर्क करती है बेसल, जो हमारी बेसल मेम्ब्रेन है। measurement of BMR, जो basal metabolic rate है उसकी मेजरमेंट क्या है, BMR can be measured by the apparatus of Benedict and Roth.
जो BMR है बेसिकली सर्किट से मेज़र किया जाता है, किसी क्लोज सर्किट से, जिसको हम कहते हैं बेनेडिक्ट एंड रॉथ, यानी क्लोज सर्किट डिवाइस। ये हमारा क्लोज सर्किट डिवाइस होता है जिसके ज़रिए हम BMR मेज़र करते हैं ह्यूमन बॉडी का। By Douglas Douglas bag method, ये ओपन सर्किट मेथड है। टू मेथड होते हैं, एक क्लोज मेथड होता है, एक ओपन मेथड होता है। दो, इन दोनों के मेथडों के अलग अलग नाम है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम पढ़ते हैं normal values of BMR. BMR की नॉर्मल वैल्यूज़ क्या क्या होती हैं। ठीक है, एडल्ट मैन, एडल्ट मैन के अंदर क्या होता है, thirty five to thirty eight calories क्यों पर मीटर आवर, और इसको हम कैलोरीज पर डे भी कह सकते हैं। बेसिकली ये क्या होता है BMR हमारा, जितनी कैलोरी हम गेन कर रहे हैं। कैलोरी क्या होता है फ्रेंड्स, जब हम कोई खाना खाते हैं, फूड खाते हैं, तो उतनी ही कैलोरी हमारी बॉडी में जाती है। ठीक है, हम कैलोरी लेते हैं, एनर्जी लेते हैं जब हम फूड खाते हैं। तो वुमेन के अंदर कितना, तो fourteen hundred, fourteen hundred calories per day होता है इनका, जो वो फूड इनटेक करती हैं। इसे BMR की नॉर्मल वैल्यूज़ हैं ये। अब है factor affecting BMR. Factor कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं BMR को। ठीक है, gender, man have marginally higher BMR five percent. Okay, जो मैन है, जो मैन है वो क्या करते हैं, वुमेन के कंपेयर में हायर BMR होता है उनका। Basal metabolic rate क्या होता है उनका, हाई होता है, कितना, फाइव परसेंट ज़्यादा होता है। ठीक है, एज क्या है, in infant and growing childrens BMR is higher, in adult BMR decreases at the rate of two percent decade of life. जैसे एक बेबी होता है, इन्फेंट होता है, चिल्ड्रन के अंदर BMR ज़्यादा देखा जाता है अकॉर्डिंग टू अडल्ट। जब बेबी एडल्ट होता जाता है तो क्या होगा, BMR डिक्रीज होता जाता है। ठीक है, physical activities increase with regular exercise. Okay, जब हम कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो हमारा BMR इंक्रीज हो जाता है रेगुलर एक्सरसाइज के साथ। ठीक है, हॉर्मोन्स, अब फ्रेंड्स ये फैक्टर्स अफेक्ट कर रहे हैं उसकी वैल्यूज़ को। ठीक है, फिजिकल एक्टिविटी जब कोई करेगा तो क्या होगा, उसका जो रेगुलर जो एक्सरसाइज है वो क्या करेगा, उसका उसका BMR इंक्रीज कर देगा। जब वो टेस्ट करवाने जाएगा किसी फिजिकल एक्टिविटी के बाद तो उसका BMR क्या होगा, हाई आएगा। ठीक है, हॉर्मोन्स कैसे इफेक्ट करेंगे, जो थायराइड हॉर्मोन्स होगा वो इंक्रीज आएगा BMR के अंदर। ठीक है, अब है फीवर। फीवर के केस में इंक्रीज हो जाता है। जब भी किसी ह्यूमन को किसी पीपल को कोई फीवर है, माइनर फीवर है, मेजर नहीं है, माइनर फीवर है, तभी भी BMR क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। अब पढ़ते हैं हम significance of BMR. Significance of BMR क्या है friends? BMR is important to calculate the chronic requirement of an individual and planning of diet. Okay, BMR हमारा इम्पोर्टेंट है जब हम डाइटिंग कर रहे हों तो हमें पता होना चाहिए कि हमारा BMR कितना है, उसी अकॉर्डिंग हमें डाइट लेना है। डाइटिंग प्लान करने में ये बहुत हेल्पफुल होता है। जिस, जिसको डाइट करना है, उन्हें लग रहा है कि उनका वेट ज़्यादा है या फिर वो इरेगुलर तरीके से फूड इनटेक कर रहे हैं, कुछ भी खा रहे हैं, जंक फूड खा रहे हैं, ये खा रहे हैं, वो खा रहे हैं, तो क्या होता है उनको अपना BMR करवाना चाहिए और ये पता करना चाहिए कि जो basal metabolic rate है उसकी वैल्यूज़ कितनी है उनके अंदर। अगर हायर है तो उसे लोअर करना है, लोअर है तो उसे वो नॉर्मल करना है। ठीक है friends, BMR is above normal in fever, diabetic, leukaemia and polycythaemia. BMR above आता है किसके अंदर? नॉर्मल फीवर के अंदर, डायबिटिक कोई है, मेलिटस हो गया, एंटीपिटस हो गया, ल्यूकेमिया के केस में भी होता है, पॉलीसाइथीमिया जिसका हीमोग्लोबिन ज़्यादा होता है, that cause polycythaemia. Friends ये आपको पता होगा कि पॉलीसाइथीमिया जब हीमोग्लोबिन किसी का नाइन्टी क्रॉस, नाइनटीन क्रॉस कर जाता है तो उस केस को पॉलीसाइथीमिया कहते हैं। ठीक है, अब फ्रेंड्स मैं आपको बता रही हूँ रेफरेंसेस, जो हमारे रेफरेंस टेक्स्ट बुक्स हैं आप वहाँ से भी BMR पढ़ सकते हैं। Basal metabolic rate मैंने आपको बहुत शॉर्ट व्यू बताया है, इससे आप इजीली आपको पता चल जाएगा कि एक्चुअली BMR में है क्या। Basal metabolic rate इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, आप इसे ईजिली पढ़ सकते हैं। अगर आपको और भी ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है तो आप DM Vasudevan की बुक भी ले सकते हैं रेफर में, और बायोकेमिस्ट्री की एक Satya Narayana, you Satya Narayana करके एक और बुक है, आप वो भी रेफर कर सकते हैं। इनमें पूरी फुल डिटेल में इसके बारे में बताया गया है। सो फ्रेंड्स आज का जो हमारा BMR टॉपिक था यहीं फिनिश होता है। सो बेसिकली आज हमने BMR में पढ़ा basal metabolic rate में इंट्रोडक्शन पढ़ी, उसकी definition पढ़ी, उसके मेजरमेंट पढ़े, उसके नॉर्मल वैल्यूज़ पढ़ी, कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं, सिग्निफिकेंस क्या है, एंड then reference में आपको बुक्स बताई। फ्रेंड्स हमारा BMR यहीं चैप्टर कंप्लीट होता है। और फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और हो सके तो आपको जो भी टॉपिक कॉम्प्लिकेटेड लगता है या फिर आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप comment box में उस टॉपिक का नाम मेंशन कर दीजिएगा, उस पर वीडियो बन जाएगी। Okay, thank you friends.